नमस्कार दोस्तो स्वागत आपका हमारे चैनल में दोस्तो आज हम बात करेंगे दिल्ली के दस सबसे परसीद जगों के बारे में दिल्ली को दिल वालों की नगरी भी कहा जाता है अगर आप दिल्ली में गुमने का प्लान बना रहे हैं तो इन जगों पर गुमने जरूर यह किला दिल्ली के सबसे खुबसूरत जगों में से एक है इसका निर्मान लाल रंग के पत्रों से किया गया है जिसकी वजह से इसका रंग लाल है लाल रंग होने के कारण इस किले का नाम लाल किला पर गया स्वतंता दिवस के आवसर पर परधान मंत्री इसी लाल किले पर त इमारत का निर्मान पर्थम विस्विद्ध में सहीद हुए शैनिकों की याद में 1931 में बनवाया गया था यह इमारत आपके दिल में देश भक्ति की एक अलग ही भावना पैदा कर देगी यहां पर हमेशा हजारों की शंख्या में लोग घूमने जाते हैं नमबर तीन पर है अक्षर धाम मंदिर अक्षर धाम मंदिर दिली का बहुत ही परसिद प्रेटन अस्थल है विस्व के सबसे बरे मंदिरों में सामिल स्वामी नरायन का यह मंदिर बहुत ही विशाल और भव्वे मंदिर है इस मंदिर का निर्मान 2005 में किया गया है यह मंदिर अलग अलग भागों में विभाजित किया गया है, हजारों की शंख्या मिश्रधालू यहां दर्सन के लिए आते हैं, यह मुना नदी के तत पर बना यह मंदिर हिंदु धर्म और संस्क्रीती को दर्शाता है, नमबर चार पर है कुटूब मिनार, यह मिनार काफी एतिहासिक और बहुत ही खुबसूरत मिनार है, यह दिल्ली का सबसे नामी पर्यटन अस्थल है, कुटूब मिनार का निर्मान कुटूब दिन एबक ने करवाया था, इसलिए इसका नाम कुटूब मिनार परा, कुतो मिनार दुनिया का सबसे उचा मिनार है या अस्थान दिल्ली का और यहां आने वाले लोगों का सबसे परमुक और पसंदिदा पिकनिक स्पोर्ट है नमबर पांच पर है कनाड प्लेस कनाड प्लेस दिल्ली के सबसे अच्छे घुमने के जगों में से एक है यहाँ आप अपने पार्टनर के साथ भी आ सकते हैं पार्टनर के लिए यहाँ रोमांटिक जगा मौजूद है यहाँ के सभी परकार की खाने की चीजें फूड रेस्टरेंट, रेस्टरा और बार मौजूद है कनाटडड पलेस दिल्ली का पर्मुख शॉपिंग सेंटर और मनौरंजन का केंदर है नमबर 6 पे है छतर पूर मंदिर यहाँ मंदिर दिल्ली के सबसे पुराने मंदिरों में से एक है यहाँ मंदिर चारों और बगीचों से घीरा हुआ है सत्तर एकर में फैला हुआ यह मंदिर मुख्य रूप से कात्याइनी देवी का मंदिर है अगर आप धर्म में विश्वास रखते हैं तो आप यहां आकर भक्ती में लीन हो सकते हैं हुमायू का मकबरा दिल्ली के काफी परसिद जगों में से एक है। हुमायू के मकबरे का निर्मान हुमायू की पत्नी हाजी विगम ने 1570 इस्वी में करवाया था। काफी भारी मात्रा में लोग यहां घुमने के लिए आते हैं। यह मकबरा मुगल वास्तू कला का प्रशंसनिय नमूना है नमबर आठ पर है जनतर मंतर जनतर मंतर दिल्ली की परसिद जगहों में से एक है यह अस्थान नई दिल्ली के दक्षिन कनौट सर्कील में इस्थित एक विशाल वैदेशाला है यहां पर घूमने के लिए काफी मात्रा में भीर उमरती है नंबर नौ पे है बंगला साहिव गुरुद्वारा या गुरुद्वारा सिखों और हिंदूओं के लिए परसिद्ध धार्मिक अस्थल है इस अस्थान को इस अस्थान को पवित्र अस्थान माना ज के लिए यह अस्थान बहुत ही खुशूरत जगह है अपनी दिल्री यात्रा के दोरान परिवार के शाथ इस अस्थान को देखने जरूर जाए नंबर 10 पे हैं चानदनी चांदनी चौक दिल्ली के सबसे पुराने बाजारों में से एक है जो की पुरानी दिल्ली में इस्थित है यह दिल्ली का सबसे ज्यादा व्यस्त रहने वाला पर्मुक इलाका है यहां पर सबसे ज्यादा लोग खरीदारी करने आते हैं यह दिल्ली के परसिद लाल किले के साम ही मज़ा आता है यहां पे लोगों को काफी मात्रा में डिसकाउंट भी मिल जाता है जिसकी वज़ा से देश के कोने कोने से लोग यहां घूमने के लिए आते हैं और यह बजार चोर बजार के नाम से भी काफी प्रसिद्ध है आपको यह वीडियो कैसा लगा कॉमेंट में लिखकर जरू बताएगा अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए सेर कीजिए और नए नए वीडियो पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरू कर दीजेगा मिलते हैं किसी नेक्ट वीडियो में तब तक लिए धन्यवाद दोस्तों